Hello friends, welcome to our channel ShivaOnlineClasses. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए इंडिया जीके के 10 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस। तो चलिए दोस्तों बिना समय गवाए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, चीनी यात्री फाहियान किस गुप्त शासक के शासनकाल के दौरान भारत आया था? ऑप्शंस हैं option A Chandragupta Maurya, option B Kumaragupta, option C Skandagupta, option D Chandragupta. तो क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर है option D Chandragupta. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर टू, अनुच्छेद 370 भारत के किस राज्य में लागू था? ऑप्शंस हैं option A Rajasthan, option B है आपका आंध्र प्रदेश, ऑप्शन सी है दोस्तों आपका Jammu and Kashmir and option D होगा आपका इनमें से कोई नहीं। तो अनुच्छेद 370 जो था दोस्तों वो जम्मू कश्मीर में लागू था। तो क्वेश्चन नंबर दो का सही answer option C Jammu Kashmir. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, कर्क रेखा पर भारत का कौन सा शहर अवस्थित है? कर्क रेखा पर भारत का कौन सा शहर अवस्थित है? ऑप्शंस हैं Ranchi, option B Kolkata, option C Patna and option D है दिल्ली। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर है option A Ranchi. Next question है क्वेश्चन नंबर फोर, वंदे मातरम को राष्ट्रीय गीत के रूप में किस तिथि को स्वीकार किया गया था? ऑप्शंस हैं 25 जनवरी 1948, ऑप्शन बी 15 अगस्त 1947, ऑप्शन सी 26 जनवरी 1950 एंड ऑप्शन डी है आपका इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर है 26 जनवरी 1950, option C. Question number five है आपका, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को शपथ कौन दिलाता है? तो जो दोस्तों हाई कोर्ट के जज होते हैं उनके लिए शपथ कौन दिलाता है? ऑप्शंस हैं राज्यपाल, ऑप्शन बी मुख्यमंत्री, ऑप्शन सी सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश एंड ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर है ऑप्शन ए राज्यपाल। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले आपसे रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। और दोस्तों इस वीडियो की पीडीएफ फाइल अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से आप जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, उच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्यागपत्र किसे देता है? ऑप्शन हैं आपके ऑप्शन ए राष्ट्रपति को, ऑप्शन बी प्रधानमंत्री को, ऑप्शन सी है आपका दोस्तों मुख्यमंत्री को एंड ऑप्शन डी है आपका राज्यपाल को। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर है ऑप्शन ए राष्ट्रपति को। जी हाँ दोस्तों, किसी भी उच्च न्यायालय का जो न्यायाधीश होगा, जज होगा, वो अपना अगर त्याग पत्र देगा, इस्तीफा देगा तो राष्ट्रपति के लिए ही देगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन है, भारत के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए प्रधानमंत्री, ऑप्शन बी है आपका उपराष्ट्रपति, ऑप्शन सी है दोस्तों संसद एंड ऑप्शन डी है आपका राष्ट्रपति। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर है ऑप्शन डी राष्ट्रपति। क्वेश्चन नंबर एट है आपका, जोजिला दर्रा किस राज्य में स्थित है? जोजिला दर्रा किस राज्य में स्थित है? ऑप्शंस हैं Jammu Kashmir, option B Sikkim, option C Uttarakhand, option D Himachal Pradesh. तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर है ऑप्शन ए जम्मू कश्मीर में। क्वेश्चन नंबर नाइन है, भारत और पाकिस्तान में स्थित मरुस्थल है। ऑप्शन हैं आपके option A Gobi, option B है दोस्तों आपका कराकुम, ऑप्शन सी है आपका थार एंड ऑप्शन डी है दोस्तों इनमें से कोई नहीं। तो भारत और पाकिस्तान के मध्य स्थित कौन सा मरुस्थल है? ऑप्शंस मैं आपको बता चुका हूं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर ऑप्शन सी थार मरुस्थल। एंड आज का लास्ट क्वेश्चन है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? मतलब ISRO, Indian Space Research Organisation ISRO का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है? ऑप्शंस हैं Bengaluru, option B Hyderabad, option C Ahmedabad and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर दस का सही आंसर है ऑप्शन ए बेंगलोर में। नेक्स्ट क्वेश्चन के नेक्स्ट क्वेश्चन तो दोस्तों है नहीं, यहाँ पर अभी दस ही क्वेश्चन हैं हमारे वीडियो में। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।